Hello friends, welcome to Naukri Aspirant. तो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं 27 मार्च 2023 की DailyCurrentAffairs, जो आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि कोई भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri Aspirant dot com. तो चलो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारे आज की वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना फ्रेंड्स। ये था हमारा कल का प्रश्न, जिसका आंसर सभी ने अच्छे से दिया था। क्रोल की एक रिपोर्ट के अनुसार साल 2022 में भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बनेंगे? जिसका राइट आंसर था रणवीर सिंह बने, जो क्रिकेटर विराट कोहली को पीछे छोड़ दिया है। पहले कौन थे सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी? विराट कोहली थे, और अब उनको पीछे छोड़ बन गए हैं रणवीर सिंह। अब हम देखते हैं 25 मार्च 2023 के रिवीजन क्वेश्चन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 24 मार्च 2023 को किस शहर में वन वर्ल्ड टीबी समिट को संबोधित किया है? वाराणसी में। एलिवेट एक्सपो का 26वां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया है? दुबई शहर में। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट शुरू किया है? असम के। किस शहर में ग्रीन पोर्ट और शिपिंग में भारत के पहले राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया है? गुरुग्राम में। ब्रजेश दमानी को हराकर किसने एशियाई बिलियर्ड्स 2023 का खिताब जीता है? पंकज आडवाणी ने। National Institute of Urban Affairs ने किस शहर में पहला अर्बन क्लाइमेट फिल्म फेस्टिवल आयोजित किया गया है? नई दिल्ली शहर में किया गया है। किस देश में दूसरा Indo Pacific Economics Framework for Prosperity का आयोजन किया गया है? इंडोनेशिया देश में किया गया है। भारत और किस देश के बीच अरब सागर में 20 से 22 मार्च 2023 तक कोंकण 2023 वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास आयोजित किया गया है? भारत और किस देश के बीच हुआ है ये? यूनाइटेड किंगडम के बीच, यूके के बीच हुआ है। भारत और यूके के बीच ये युद्ध अभ्यास हुआ है। एजन में बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है, 25 मार्च को मनाया जाता है। अब हम देखते हैं हमारी आज की करंट अफेयर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किसे गणित में नॉन लीनियर पार्शियल इक्वेशंस और फ्री बाउंड्री प्रॉब्लम को लेकर 2023 का एबल पुरस्कार दिया गया है? तो किसे दिया गया है 2023 का एबल पुरस्कार? आंसर बताइए क्या होगा इसका।
गणित में नॉन लीनियर पार्शियल इक्वेंस और फ्री बाउंड्री प्रॉब्लम को लेकर 2023 का एबल पुरस्कार दिया गया है। तो किसे दिया गया है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी, लुइस कैफेरिली को दिया गया है। लुइस कैफरेली को 2023 का एबल पुरस्कार दिया गया है, जिन्होंने नॉन लीनियर पार्शियल इक्वेंस और फ्री बाउंड्री प्रॉब्लम को सोल्व किया है, इसलिए उनको 2023 का एबल पुरस्कार दिया गया है। फ्रेंड्स, आपको बता दें, जो ये गणित का ये एबल पुरस्कार है ना, इसको नोबेल प्राइज के समान माना जाता है। जितना नोबेल प्राइज बड़ा होता है ना, तो उसी स्तर पर ये भी एबल पुरस्कार भी गणित में सबसे सर्वोच्च पुरस्कार माना जाता है। पहले ये पुरस्कार कब दिया गया था? पहली बार पहली बार ये अवार्ड 2003 में दिया गया था जी एन पियरे को। जी एन पियरे को 2003 में दिया गया था, क्योंकि उन्होंने भी गणित के कई हिस्सों को आधुनिक तरीके से बताया था, गणित के कई हिस्सों को आधुनिक बनाया था, इसलिए 2003 में जी एन पियरे को दिया गया था। और 2023 में किसे दिया गया है? लुइस केफेरेली को दिया गया है एबल पुरस्कार। आगे चलते हैं, आगे इम्पोर्टेंट न्यूज है, किस देश के लोगों को यूरोपीय संसद का शीर्ष सम्मान सखारोव प्राइज 2022 दिया गया है? यूक्रेन को। किस देश के प्रसिद्ध इतिहासकार प्रोफेसर बारबरा मेटकॉफ को सर सैयद उत्कृष्ट पुरस्कार 2023 दिया गया है? अमेरिका देश की। ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली पाकिस्तानी महिला गायक कौन बन गई है? अरूज आफ्ताब। किस देश की एलिडा गेवेरा पहले के आर गौरियम्मा नेशनल अवार्ड से सम्मानित की गई है? क्यूबा देश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस देश की पूर्व राष्ट्रपति डिल्मा रूसेफ को न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई प्रमुख चुनी गई है? तो किस देश की चुनी गई है ये? आंसर बताइए फ्रेंड्स, क्या हो जाएगा इसका? किस देश की पूर्व राष्ट्रपति डिल्मा रूसेफ को न्यू डेवलपमेंट बैंक की प्रमुख चुनी गई है? तो ये किस देश के है? तो आंसर हो जाएगा हमारा सी, ब्राजील देश की। ब्राजील देश की डिल्मा रूसेफ को न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई प्रमुख चुना गया है। और फ्रेंड्स आपको बता दें, न्यू डेवलपमेंट बैंक को पहले किस नाम से जानते थे? तो पहले न्यू डेवलपमेंट बैंक को ब्रिक्स बैंक के नाम से जानते थे। ब्रिक्स बैंक, ब्रिक्स बैंक के नाम से जानते थे। और आपको पता है ब्रिक्स में, ब्रिक्स जो देशों का समूह है, तो उन ब्रिक्स देशों में कौन-कौन से देश शामिल है? ब्रिक्स समूह में शामिल देशों के, और ये ब्रिक्स देशों में जो शामिल देश है ना, उनके द्वारा ये स्थापित किया गया है, ये बैंक न्यू डेवलपमेंट बैंक स्थापित किया गया है, जिसे पहले ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जानते थे। और ब्रिक्स में कौन-कौन से देश शामिल है? तो ब्रिक्स में है ब्राजील, रूस, इंडिया, चीन और साउथ अफ्रीका। कौन-कौन से हैं? ब्राजील है, रूस है, इंडिया है, चाइना है और साउथ अफ्रीका है।
और आपसे ये पूछ लिया जाए ब्रिक्स का हेडक्वार्टर कहाँ है, मुख्यालय कहाँ पर है? तो कहाँ पर है ब्रिक्स का मुख्यालय? तो ब्रिक्स का मुख्यालय है संघाई में। संघाई में है ब्रिक्स का मुख्यालय। और उनकी स्थापना पूछी जाए तो ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी? तो ब्रिक्स की स्थापना हुई थी फ्रेंड्स 2006 में हुई थी। 2006 में हुई थी ब्रिक्स की स्थापना। और ब्रिक्स का पहला सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? तो पहला सम्मेलन हुआ था 2009 में। 2009 में हुआ था रूस में सम्मेलन हुआ था 2009 में। और फ्रेंड्स आपको बता दें जो साउथ अफ्रीका है ना, जब ब्रिक्स सम्मेलन का वो हुआ था, स्थापना हुई थी, तो ये साउथ अफ्रीका ब्रिक्स का सदस्य नहीं था। साउथ अफ्रीका को 2010 में ब्रिक्स देशों में शामिल किया गया, ब्रिक्स समूह में शामिल किया गया था। पहले ये ब्रिक्स का सदस्य नहीं था, 2010 में इसको शामिल किया गया था। तो फ्रेंड्स ये सब याद रखना। अगर ये पूछ ले ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी, तो हुई थी 2006 में। इसका पहला सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो 2009 में हुआ था रूस में। और इसका हेडक्वार्टर पूछ ले तो संघाई है इसका हेडक्वार्टर। और 2010 में अफ्रीका को ब्रिक्स में शामिल किया गया था। याद रखना फ्रेंड्स। आगे चलते हैं। आज एक इम्पोर्टेंट न्यूज है, किसे institute of cost accountant of India के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? किसे चुना गया है? विजेंद्र शर्मा को। किस पूर्व आईएएस अधिकारी को चुनाव आयोग का नया चुनाव आयुक्त बनाया गया है? अरुण गोयल को। भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष किसे बनाया गया है? पीटी उषा को। किसे भारतीय नौसेना के दक्षिण कमान के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? अजय सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। कौन सा देश हाल ही में ब्रिक्स बैंक के नए सदस्य के रूप में शामिल हुआ है? तो कौन सा देश हुआ है हाल ही में ब्रिक्स के नए सदस्य के रूप में शामिल? तो राइट आंसर हो जाएगा ए मिस्र। मिस्र देश हाल ही में विश्व बैंक के सदस्य के रूप में शामिल हुआ है। फ्रेंड्स आपको बता दें जब भारत में रिपब्लिक डे बनाया गया था तो उसमें मुख्य अतिथि के रूप में मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अली सीसी भारत आए थे। रिपब्लिक डे के दिन मुख्य अतिथि के रूप में मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी भारत आए थे। तब उन्होंने ऐलान किया था कि वे ब्रिक्स बैंक के सदस्य बनना चाहते हैं। भारत आए रिपब्लिक डे को जब भारत आए थे तब उन्होंने ऐलान किया था कि वे ब्रिक्स बैंक के सदस्य बनना चाहते हैं। तो उनको 20 फरवरी को न्यू डेवलप बैंक मतलब ब्रिक्स बैंक का सदस्य बनाया गया था। कब बनाया गया था? 20 फरवरी को उनको न्यू डेवलपमेंट डेवलपमेंट बैंक का सदस्य बनाया गया था, जिसे ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जानते हैं। आगे ही पढ़ा था अभी अभी हमने ये क्वेश्चन।
आगे चलते हैं, अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है इसकी। किस देश में जमी हुई झीलों के नीचे अड़तालीस हज़ार पाँच सौ वर्ष पुराने ज़ॉम्बी वायरस को खोजा गया है? रूस में। किस देश की बगेट ब्रेड से जुड़े कुटीर ज्ञान यूनेस्को की सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है? फ्रांस को। भारत और किस देश ने हाल ही में प्रवासन गतिशीलता सम्मेलन पर हस्ताक्षर किए हैं? जर्मनी देश के। किस देश ने ऐतिहासिक परमाणु संलयन द्वारा सूर्य के समान शुद्ध ऊर्जा उत्पादन की घोषणा की है? अमेरिका देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है? तो किस राज्य सरकार ने शुरू की है ये? आंसर बताइए क्या होगा इसका। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है? तो किसने शुरू की है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी, छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है, जिसकी शुरुआत किसने की थी? इसकी शुरुआत की इस इस योजना की शुरुआत 21 मार्च को की, दो, 21 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा की गई थी। जो छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री है, छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा 21 मार्च को मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की गई थी। अगर आपसे ये पूछ ले छत्तीसगढ़ के गवर्नर कौन है, तो कौन है छत्तीसगढ़ के गवर्नर? कमेंट बॉक्स में बताओ जरा। छत्तीसगढ़ के गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन, जिसको हाल ही में छत्तीसगढ़ का गवर्नर बनाया गया है। कब बनाया गया था? 12 फरवरी 2023 को छत्तीसगढ़ का नया गवर्नर बनाया गया है विश्वभूषण हरिचंदन को। याद रखना ये फ्रेंड्स। आगे चलते हैं, आज इम्पोर्टेंट न्यूज है। किस राज्य सरकार ने वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट योजना शुरू की है? उत्तर प्रदेश राज्य ने। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में अलग दिव्यांग विभाग स्थापित करने की घोषणा की है? महाराष्ट्र राज्य ने। किस राज्य सरकार द्वारा हाल ही में अरुणोदय 2.0 योजना शुरू हुई है? असम राज्य में। किस शहर में अनूठे संगीत कार्यक्रम डांस टू डी कार्बोनाइज का आयोजन किया गया है? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा लिखित नई किताब a matter of the heart education in India का विमोचन किया गया है? तो किसके द्वारा लिखी गई थी ये पुस्तक? आंसर बताइए क्या होगा इसका। A matter of the heart education in India का विमोचन किया गया है, तो ये किसके द्वारा लिखित पुस्तक है? आंसर हो जाएगा हमारा डी, अनुराग बहर के द्वारा। अनुराग बहर के द्वारा the matter of the heart education in India का विमोचन किया गया है। और आपको बता दें इस किताब में 110 कहानियों का संग्रह है। कितनी कहानियाँ इसमें? 110 कहानियों का संग्रह है a matter of the heart education in India पुस्तक में। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं इसकी। किसके द्वारा लिखित पुस्तक छत्रपति शिवाजी महाराज का विमोचन किया गया है? श्रीमंत कोकाटे के द्वारा।
किसके द्वारा लिखित पुस्तक गंगा में सांप ब्रेकिंग इंडिया 2.0 का विमोचन किया गया है? श्री राजीव मल्होत्रा और श्रीमती विजया विश्वनाथन के द्वारा। किसके द्वारा लिखित पुस्तक brave hearts of Bharat vignettes from Indian history पुस्तक का विमोचन किया गया है? विक्रम संपत के द्वारा। किसके द्वारा लिखित पुस्तक मिरेकल ऑफ फेस योगा का विमोचन किया गया है? मानसी गुलाटी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दो फ्रेंड्स ज़रूर, और साथ ही कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी। किसे एशियाई हॉकी फेडरेशन एथलेटिक का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो किसे एशियाई हॉकी फेडरेशन एथलेटिक्स का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो हमारा आंसर है इसमें ए, सलीमा टेटे। सलीमा टेटे को एशियाई हॉकी फेडरेशन का एम्बेसडर बनाया गया है। 2000 जो सलीमा टेटे है ना, उन्होंने 2021 में हुए एफ आई एच महिला जूनियर वर्ल्ड कप में भारत की महिला जूनियर हॉकी टीम को चौथे स्थान पर चौथे स्थान पर पहुंचाया था सलीमा टेटे ने, जो एशियाई में नियुक्त चार खिलाड़ियों में से एक है। इन मैचों में चार खिलाड़ियों को नियुक्त किया गया था, जिसमें से सलीमा टेटे उनमें से एक है। उन्होंने हॉकी जूनियर टीम को चौथे स्थान पर पहुंचाया था एशियाई स्तर पर, इसलिए उनको एशियाई हॉकी फेडरेशन एथलीट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं इसकी। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम ने किसको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? निखत जरीन को। किस राज्य सरकार ने स्क्वाड्रन लीडर तुलिका रानी को जी ट्वेंटी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? उत्तर प्रदेश। यूनिसेफ ने किस भारतीय अभिनेता को बाल अधिकारों के लिए अपने राष्ट्रीय राजदूत के रूप में नामित किया है? आयुष्मान खुराना को। किस देश की जलवायु कार्यकर्ता वेनेसा नकाटे को यूनिसेफ का सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया है? युगांडा देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य विधानसभा में मीडिया कार्मिक सुरक्षा विधेयक 2023 पारित किया गया है? तो किस राज्य में किया गया है ये आंसर बताओ। किस राज्य में विधानसभा में मीडिया कार्मिक सुरक्षा विधेयक 2023 पारित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा बी, छत्तीसगढ़ राज्य में। छत्तीसगढ़ राज्य में मीडिया कार्मिक सुरक्षा विधेयक 2023 पारित किया गया है। और किसकी अध्यक्षता में पारित किया गया है? तो ये पारित किया गया है 17 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा 17 मार्च 2023 को पारित किया गया है मीडिया कार्मिक सुरक्षा विधेयक।
अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, किस राज्य में भारत के पहले बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना हुई है? त्रिपुरा राज्य में। किस राज्य सरकार ने हाल ही में स्कूली छात्रों के लिए प्रतिदिन 10 मिनट का योगा अनिवार्य किया है? कर्नाटक राज्य ने। किस राज्य के बीज फॉर्म को देश का पहला कार्बन तटस्थ फार्म घोषित किया गया है? केरल राज्य के। किस राज्य की शिशुपाल पहाड़ी को पर्यटन के रूप में विकसित किया जाएगा? छत्तीसगढ़ राज्य की। छत्तीसगढ़ राज्य की शिशुपाल पहाड़ी को पर्यटन के रूप में विकसित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 मार्च 2023 को किस शहर में नेशनल साइंस सेंटर के इनोवेशन फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? तो किस शहर में किया गया है नेशनल साइंस सेंटर के इनोवेशन फेस्टिवल का आयोजन? तो राइट आंसर क्या होगा? नई दिल्ली में। नई दिल्ली में 25 मार्च 2023 को नेशनल साइंस सेंटर के इनोवेशन फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। और इसका उद्घाटन किसने किया है इस फेस्टिवल का? तो इसका उद्घाटन किया है स्वास्थ्य अनुसंधान अनुसंधान विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर बलराम भार्गव ने। उद्घाटन किया है स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर बलराम भार्गव ने। और इसका समापन हुआ था 26 मार्च 2023 को। तो इसका समापन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? उद्घाटन तो हुआ था प्रो, प्रोफेसर बलराम भार्गव की अध्यक्षता में और इसका समापन हुआ था डॉक्टर देवाशीष मोहंती डॉक्टर देवाशीष मोहंती के अध्यक्षता में 26 मार्च को इसका समापन हुआ था, जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी के निर्देशक है। डॉक्टर देवाशीष मोहंती कौन है? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी के निर्देशक है। इसकी अध्यक्षता में national science centre innovation festival का समापन हुआ था और उद्घाटन हुआ था प्रोफेसर बलराम भार्गव की अध्यक्षता में। नई दिल्ली में हुआ था ये फेस्टिवल। हाँ तो इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हैं इसकी। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में पहली बार जनजातीय शीतकालीन महोत्सव आयोजित किया गया है? जम्मू कश्मीर में। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में लोसर फेस्टिवल मनाया गया है? लद्दाख में। किस राज्य की बराक घाटी में पहला सिलहट सिलचर महोत्सव आयोजित किया गया है? असम राज्य में। किस राज्य में मेगा कयाक महोत्सव 2022 का पांचवा संस्करण शुरू किया गया है? मेघालय राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व रंगमंच दिवस मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता है विश्व रंगमंच दिवस? आंसर हो जाएगा डी, 27 मार्च को। 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाया जाता है। और अब की बार कौन सा रंगमंच दिवस मनाया गया है? जाएगा इकसठवां, विश्व का इकसठवां रंगमंच दिवस मनाया जाएगा। वर्ल्ड थिएटर डे 27 मार्च को मनाया जाता है, जो इकसठवां वर्ल्ड थिएटर डे मनाया जाएगा।
अब इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस मनाया जाता है और 22 फरवरी को विश्व चिंतन दिवस, 23 फरवरी को विश्व शांति और समझ दिवस मनाया जाता है। चौबीस फरवरी को केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस और 27 फरवरी को विश्व एनजीओ दिवस मनाया जाता है। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस और दुर्लभ रोग दिवस मनाया जाता है। आज का हमारा प्रश्न है फ्रेंड्स, जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। Q S world university ranking में इंजीनियर और टेक्नोलॉजी में कौन सा संस्थान भारत में पहले स्थान पर है? तो कौन सा स्थान है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है फ्रेंड्स। सामान्य ज्ञान डोज देखते हैं हमारा। भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत को गठन का निर्देश देता है? अनुच्छेद 40। पंचायत राज प्रणाली के पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? आंध्र प्रदेश और राजस्थान में। रूसी क्रांति प्रारंभ किस शहर में हुआ था? सेंट पीटर्सबर्ग में। चीन की मुक्ति के समय चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का अध्यक्ष कौन था? माओ जिडोंग था। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य की कार्य अवधि कितनी होती है? दो वर्ष की होती है। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कर देना ताकि कोई भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारे वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe, take care.